दिल्ली के मुख्यमंत्री पर हमला हुआ है, हमलावर भी दिल्ली का रहने वाला है और पुलीस ने उसे हिरासत में ले लिया है सीएम पर हुए हमले के बाद आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की सुरक्षा पर सवाल उठाए हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री पर हमला सचीवाले में CM पर अटैक दिल्ली के मुख्यमंती अर्वींद केजरिवाल पर मिर्च पाउडर फेका गया और ये घटना हुई दिल्ली सचीवाले के सुरक्षा के अंदर इस हमले में CM केजरिवाल का चश्मा भी तूट गया तस्वीरों में आप फर्श पर पड़ा मिर्च पाउडर साफ देख सकते हैं मिर्च पाउडर फेकने वाले शक्स को सुरक्षा कर्मियों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया बताया जा रहा है कि आरोपी दिल्ली के नारायना का रहने वाला है और उसका नाम अनिल शर्मा है इस हमले को मुख्यमंत्री के सुरक्षा में बड़ी चूप माना जा रहा है और कई गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं सवाल नमबर एक मिर्च पाउडर लेकर आरोपी सचिवाले में कैसे घुसा सवाल नमबर दो क्या सुरक्षा कर्मियों ने आरोपी को चेक नहीं किया सवाल नमबर तीन सीएम की सुरक्षा में चूप का जिम्मेदार कौन है उधर आम आदमी पार्टी ने इस हमले को गंभीर बताया है और कहा है कि जब दिल्ली में मुख्यमंत्री ही सुरक्षित नहीं तो आम आदमी कैसे सुरक्षित होगा विरो रिपोर्ट जी मीडिया दिली के मुख्यमंतरी अर्विंद केज रिवाल पर दिली सचेवाले में मिर्ची पाउडर फेखने के दौरान का वीडियो सामने आया है वीडियो में साफ दिख रहा है कि आरोपी शक्स पहले एक लेटर देने के बारे केज रिवाल के पास आता है फिर धीरे से उनके पैरों पर छुकता है और उसके बाद अर्विंद्चेजरिवाल पर मिर्ची अटाक कर देता है इन तस्वीरों में आप देक सकते हैं कैसे एक लेटर देने के बहानी यह शक्स C.E.M. केजरिवाल के पास आया, उनके पैड चुए और फिर वो मिर्ची पाउडर उनके उपर फिक दिया। और यह अटाक का वीडियो सामने आया है सचेवाले से। जहाँ पर मुक्यमंत्री अरविंद केजरिवाल पर मिर्ची अटाक हुआ। यह पहला मौका नहीं है जब अरविंद केजरिवाल पर हमला हुआ हो। पहले भी केजरिवाल पर कई बार हमला किया जा चुका है। हमलों की लिस्ट बेहद लंबी है और 2014 से ही केजरिवाल पर हमले होते रहे हैं। कभी स्याही फेकी गई है तो कभी केजरिवाल को थपड मारा गया है 17 जनवरी 2016 दिल्ली के 16 साल स्टेडियम में अरविंद केजरिवाल का कारिक्रम था तभी भावना अरोडा नाम की एक महिला ने उन पर स्याही फेकने की कोशिश की थी तभी हमने आपको दिखाया कैसे मुक्यमंत्री अरविंद केजरिवाल पर मिर्ची फेकी गई है और लेकिन ये पहला मौका नहीं है जब अरविंद केजरिवाल पर ये हमला हुआ हो पहले भी केजरिवाल पर कई बार हमला किया जा चुका है